दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कुछ हफ्ते पहले एक इंटरव्यू में honey singh ने islam के बारे में ऐसा क्या कहा जिसने पूरे इंडिया को शॉक कर दिया? और क्या आपको पता है कि ronaldo islam और मुसलमानों को इतना सपोर्ट क्यों करते हैं? प्लस क्या आप जानते हैं कि ये हिंदू प्रोफेसर अपने स्टूडेंट्स को islam और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसालें देकर पढ़ाते हैं? फिर आज की इस वीडियो में मैं आपको islam के मुतालिक कमेंट करने वाले दुनिया के सबसे फेमस लोगों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। honey singh। दोस्तों, यो यो honey singh इंडिया के एक बहुत ही फेमस पंजाबी रैपर और सिंगर हैं। इनके गाने ना सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में सुने जाते हैं। वैसे तो honey singh एक सिख फैमिली से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन क्या हो अगर मैं आपसे कहूं कि ये बंदा अल्लाह और islam के मुतालिक बहुत ही पुख्ता अकायद रखता है। वेल, कुछ हफ्ते पहले इन्होंने एक टीवी शो में इंटरव्यू के दौरान अल्लाह के वजूद और सिफ़ात के बारे में ऐसे अकायद बयान किए जिन्हें सुनकर कोई भी शौक हो जाएगा। इनका कहना था कि islam से इनका पहली दफ़ा तारुफ उस वक्त हुआ जब ये पंजाब में रहते थे। ये इस दीन को लेकर इम्प्रेस तो पहले ही थे, लेकिन जब ये सिंगिंग की दुनिया में फेमस होने लगे तो इनका लगाव islam से कम होता चला गया। लेकिन पिछले कुछ अरसे से ये फिर से islam के बहुत नज़दीक आ गए हैं। आप बिलीव नहीं करेंगे कि इन्होंने भरे मजमे में कहा कि वो एक ज़ात पर यकीन रखते हैं।
I believe there is God, there is only one God.
इनका मानना है कि जिसने भी सबको पैदा किया है वो एक है, इसकी कोई शक्ल नहीं है, ना ही इसकी कोई बड़ाई का पैमाना है और ना ही ज़वाल है। इन्होंने ये भी कहा कि ये पूरी कायनात और इसमें मौजूद हर चीज़ एक ही ज़ात ने बनाई है। इनकी बातों से साफ पता चलता था कि honey singh के बिलीव्स क्या हैं और ये एक ही ज़ात पर बिलीव करते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इन्होंने इंटरव्यू में ये भी बताया कि फेम हासिल करने से पहले इन्होंने islam, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में भी बहुत सी बातें सीखी थी।
Prophet Muhammad, इन सब के बारे में पता चला।
इवन ये islam के सूफीज़म को भी बहुत पसंद करते हैं। यहाँ तक कि चंद माह पहले इन्हें दुबई एयरपोर्ट पर muslim ड्रेस यानी कंदोरे में देखा गया। इन्होंने वहाँ अपने फैंस के साथ पिक्चर्स भी बनवाई और इस मौके पर भी इन्हें काफ़ी ज़्यादा ट्रोल किया गया। इवन बहुत से लोग तो ये भी कह रहे थे कि शायद honey singh ने islam कबूल कर लिया है। बहरहाल जो भी हो, इनका ये इंटरव्यू वाकई में देखने लायक था।
तो जब पंजाब में शिफ्ट हुआ तो मेरी इंट्रोडक्शन हुई islam से। तो islam के बारे में नॉलेज ली। मूसा अलैहिस्सलाम, प्रॉफिट मोसेस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्रॉफिट मोहम्मद, इन सब के बारे में पता चला। ईसा अलैहिस्सलाम का रोल कुरान में क्या है, islam में क्या है।
क्रिस्टियानो ronaldo। दोस्तों, ronaldo दुनिया के सबसे मशहूर फुटबॉलर और सेलिब्रिटी हैं। इनका ताल्लुक पुर्तगाल से है और मज़हब के एतबार से ये एक क्रिश्चियन हैं। कहने को तो ronaldo एक नॉन muslim है, लेकिन इनके दिल में मुसलमानों के लिए जो जज्बा और खलूस है वो इनके अमल से वाज़ेह नजर आता है। इन्होंने बहुत से मौक़ों पर मुसलमानों को सपोर्ट किया है। लास्ट ईयर इन्होंने मोरक्कश मुस्लिम्स के लिए जो नेक अमल सर अंजाम दिया वो वाकई में काबिल तारीफ था।
आठ सितंबर 2023 को मोरक्को में बहुत शदीद अर्थक्वेक आया था, जिसने ना सिर्फ हज़ारों मुसलमानों की जान ले ली बल्कि बहुत से लोगों को बेघर भी कर दिया था। इस मुश्किल वक्त में रोनाल्डो ने मुसलमानों का बहुत साथ दिया। इन्होंने मोरक्को में मौजूद अपने फोर स्टार होटल, जिसका नाम द पेस्टाना सी आर सेवन है, इसे मुसलमानों की पनाहगाह के तौर पर इस्तेमाल करने का ऐलान कर दिया और कहा कि जो चाहे इस होटल में आकर रह सकता है और बहुत से लोगों ने वहां पर पनाह भी ली। islam और मुसलमानों के साथ सी आर सेवन का लगाव सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं है, बल्कि ये काफ़ी हद तक islam की तालीमात पर भी अमल करते हैं। इन्होंने अपने एक इंटरव्यू में अल्लाह का कौल बताया और कहा कि अल्लाह पाक फरमाता है कि तुम खर्च करो, मैं तुम्हें और दूंगा। इनका कहना था कि जब से इन्होंने अपनी लाइफ में इस चीज़ को अप्लाई किया है वो बेहतर से बेहतरीन होते चले गए। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इन्होंने सीरिया के मुसलमान बच्चों के लिए एक स्पेशल वीडियो भी बनाई थी, जिसमें इन्होंने कहा कि वो हमेशा इनके साथ हैं और इन्हें हौसला भी दिया।
I am a very famous player, but you are the true heroes.
Even ये अपने होम कंट्री को छोड़कर अपनी फैमिली के साथ सऊदी अरेबिया में शिफ्ट हो गए हैं। इसके अलावा इन्होंने दुबई के अंदर भी अपने घर बाय किए हैं। एनीवे, आप में से कौन-कौन रोनाल्डो का फैन है, कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। अवाद प्रताप ओझा। दोस्तों, अगर आप शॉर्ट वीडियोस देखते हैं तो आपने इस शख्स को ज़रूर देखा होगा। अवाद प्रताप की बात की जाए तो ये एक टीचर और मोटिवेशनल स्पीकर हैं जिनका ताल्लुक इंडिया से है। इनकी अपनी एकेडमी है जहां ये स्टूडेंट्स को आई ए एस की तालीम देते हैं। वैसे तो अवाद सर हिंदू हैं, लेकिन islam को लेकर इनके अंदर जो नॉलेज और जज्बा है इसे देखकर ऐसा लगता है जैसे ये किसी मुसलमान घराने के फ़र्द हैं। कुछ साल पहले इन्होंने अपनी एकेडमी के बच्चों को islam के मुतलिक आगाही देना शुरू की, जिसकी बेशुमार वीडियोस इंटरनेट पर मौजूद हैं। इन्होंने अपने एक लेक्चर में हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों की आमद और इनके अरूज के बारे में बताया और कहा कि islam एक इक्वलिटी का दीन है। इस दीन में मोची और अफसर दोनों बराबर हैं। अगर किसी मस्जिद में मोची पहले नमाज पढ़ने चला जाए तो वो पहली सफ में खड़ा होगा और अगर कोई अफसर आखिर में आया हो तो वो आखिरी सफ में खड़ा होगा।
अगर मोची पहले मस्जिद के अंदर पहुंच गया है तो वो आगे खड़ा होगा और कलेक्टर बाद में आया है तो वो पीछे खड़ा होगा।
फिर इन्होंने अपने मज़हब को इससे कंपेयर करते हुए फ़र्क बताया और कहा कि हिंदू मज़हब में इक्वलिटी वाला कोई सीन नहीं है। इन्होंने अपने लेक्चर में ये तक कहा कि islam से पहले किस तरह लोग अंधेरे में डूबे हुए थे और इस अंधेरे में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक चिराग लेकर दाखिल हुए जिससे हर तरफ रोशनी फैल गई।
पूरी दुनिया में अंधेरा, और उस अंधेरे में मोहम्मद साहब लैंप लेकर खड़े हुए।
सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इन्होंने अपनी एक वीडियो में उस बूढ़ी औरत का किस्सा भी सुनाया जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कूड़ा फेंकती थी।
कोई महिला उनके ऊपर डेली कूड़ा फेंकती थी,
इनका कहना था कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह कोई और होता तो उस बूढ़ी औरत को मार देता,
हमारे आपके ऊपर फेंक दे हम तो गोली चला दे तुरंत।
लेकिन इन्होंने सब्र का मुजाहिरा किया और हिस्ट्री क्रिएट कर दी। यहाँ तक इन्होंने ये भी बताया कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ़ ले गए थे और इवन ये भी कहा कि पैगंबर सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं आते बल्कि तमाम इंसानों के लिए रहमत होते हैं।
पैगंबर हमारा कह रहा है, हमारा, वो हम सब के पैगंबर है, किसी खास विशेष के नहीं है।
हिंदू होने के बावजूद ये अपने स्टूडेंट्स को हमेशा कहते हैं कि कुरान को पढ़ो और समझो।
वो कहता पढ़ो,
डेफिनेटली islam के मुतल्लिक इन्हें इतनी इन्फॉर्मेशन इसीलिए है क्योंकि इन्होंने islam के मुतल्लिक काफ़ी सारी स्टडी की होगी, इसीलिए ये अपने स्टूडेंट्स को हमेशा islam का हवाला देकर समझाते रहते हैं।
जब भूख लगती है तो अल्लाह को छोड़कर कोई याद नहीं आता।
आप कभी islam की हिस्ट्री पढ़ो, यूरोप औरतें जलाई जा रही थी, हिंदुस्तान सती प्रथा, चीन में तो लड़कियों को ऐसे ही मार डालते थे, पूरी दुनिया में अंधेरा, और उस अंधेरे में मोहम्मद साहब लैंप लेकर खड़े हुए। islam, प्रेम, मैसेज।
कूलियो। दोस्तों कूलियो अमेरिका के एक फेमस रैप स्टार और सॉन्ग राइटर थे। ये उन्नीस सौ तिरसठ में पैदा हुए और मजहब के एतबार से ये क्रिश्चियन फैमिली से बिलोंग करते थे, लेकिन कहीं ना कहीं इनका दिल islam से जुड़ा हुआ था। इसका सबूत इस बात से मिलता है कि एक दफ़ा इनसे इंटरव्यू के दौरान islam के मुतल्लिक सवाल किया गया तो इन्होंने इसका इतना खूबसूरत जवाब दिया कि इसे सुनकर कोई भी दंग रह जाएगा। इन्होंने कहा कि वैसे तो लोग अपनी सोच के हिसाब से किसी भी बात का कोई भी मतलब निकाल सकते हैं, लेकिन अगर आप मुझसे islam के मुतल्लिक पूछते हैं तो islam मोहब्बत का दीन है और कुरान का मतलब हिकमत वाली किताब है। तमाम पैगंबर अल्लाह की रहमत थे, लेकिन इंसान शुरू से ही ऐसा करता चला रहा है कि वो चीज़ों को अपने हिसाब से करना चाहता है, इसलिए कोई इस हकीकत को समझना ही नहीं चाहता।
Make it mean what they want it to mean. But in all actuality, if you want to know the truth, Islam means love.
वेल कूलियो ने अपने इंटरव्यू में जो कहा, इसे सुनने के बाद तो कोई भी मानने पर मजबूर हो जाएगा कि ये islam को गहराई से जानते थे। और सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि इन्होंने जिन अल्फाज में दीन islam की तारीफ की वो दीन को जाने बगैर कोई नहीं कर सकता। वैसे तो कूलियो बज़ाहिर कभी भी मुसलमान होने का दावा नहीं करते थे, लेकिन ये islam से बहुत मुतासर थे। अनफॉर्चुनेटली सितंबर दो हज़ार बाईस में इनकी डेथ हो गई थी।
If you want to know the truth, Islam means love. Okay? And and the Quran means wisdom. All right? All right? And uh, and, and, and the prophet of Islam is, is, is about mercy.
जॉय रोगन। दोस्तों जॉय रोगन अमेरिका के सबसे फेमस पॉडकास्टर हैं। वैसे तो ये कैथोलिक फैमिली में पैदा हुए थे, लेकिन जैसे ये बड़े हुए इन्होंने अपना अकीदा चेंज कर लिया और ये एक एग्नोस्टिक बन गए, जो कि माज़ अल्लाह अल्लाह को किसी भी रूप में नहीं मानते। इनका ये आलम था कि एक दफ़ा इन्होंने अपनी पॉडकास्ट में इसराइल और गजा की जंग पर बात करते हुए कहा कि वो यहूदियों के साथ हैं और इसराइल जो कर रहा है वो बिल्कुल ठीक है। लेकिन आप बिलीव नहीं करेंगे कि अब वही जॉय रोगन अपनी पॉडकास्ट में फ़लस्तीन के अंदर मुसलमानों पर होने वाले मज़ालम के खिलाफ खुद ही आवाज़ उठा रहे हैं। इन्होंने अपने शो में रॉबर्ट ली जूनियर के साथ मिलकर गजा में होने वाली तबाहियों और मुसलमानों के हालात पर शदीद दुख का इजहार किया और कहा कि जितनी तबाही फ़लस्तीन के अंदर हो चुकी है इसे ठीक होने में शायद कई साल भी कम पड़ जाएंगी। इवन वो अंदाज़ा भी नहीं लगा सकती कि कितने बेगुनाह लोग और मासूम बच्चे इसराइल ने मार दिए हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि इन दोनों पॉडकास्टर्स ने कहा कि जब इसराइल गवर्नमेंट से पूछा जाए कि वो ऐसा क्यों कर रही है तो वो कहते हैं कि ऐसा करना ज़रूरी है। यहाँ तक कि एक पॉडकास्ट में तो इन्होंने ये भी कहा कि इसराइल बिल्कुल गलत है, इसराइली लोग फ़लस्तीन के लोगों को बेजा कत्ल कर रहे हैं, जो कि बहुत बड़ा जुल्म है। जो है वो पहले पॉडकास्टर हैं जिन्होंने एक नॉन muslim होकर भी फ़लस्तीन के मुसलमानों के हक में आवाज़ उठाई है।